Hello students, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब लोग, क्या हाल चाल है, पढ़ाई कैसी चल रही है? I hope you all are doing well और मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। तो फिर आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि जो NEET की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है उसके बारे में। हाँ, थोड़ा सा वीडियो बनाने में मैं लेट हो गई हूँ, बट, uh, कोई बात नहीं, मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि जो NEET का जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है उसके अकॉर्डिंग ये है कि जो NEET का पेपर है वो कब कंडक्ट होने वाला है। ठीक है, तो टाइम्स ऑफ इंडिया का जो न्यूज़ है उसके अकॉर्डिंग ये है कि जो बोर्ड्स के एग्ज़ाम है आपके बेटा वो ख़त्म होने वाले हैं जून में। टेंथ ऑफ जून को बोर्ड्स के एग्ज़ाम ख़त्म हो रहे हैं, तो उससे पहले तो NEET हो नहीं सकता, राइट। सो NEET की जो प्रोबेबल डेट है वो क्या है, अभी जून और जुलाई में कही गई है कि जून में और जुलाई में NEET का एग्ज़ाम हो सकता है। और ये बिल्कुल सही भी है क्योंकि टेंथ जून तक तो बोर्ड के एग्ज़ाम कंप्लीट ही होंगे, तो आप ये मान के चलिए कि उसके एक वीक या दो वीक के बाद आपका NEET का एग्ज़ाम हो सकता है। अभी कोई डेट्स आई नहीं है, अभी बस यही बताया गया है न्यूज़ के अकॉर्डिंग कि आपका जो NEET का एग्ज़ाम है वो जुलाई, जून या जुलाई में हो सकता है। अब वो जून के लास्ट वीक में भी हो सकता है बेटा, या जुलाई के फर्स्ट वीक में भी हो सकता है, या मिड जुलाई में भी हो सकता है। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन उसी के अकॉर्डिंग रखिए, ठीक है। आप बिल्कुल भी ये मत सोचिए कि जैसे पिछली बार हुआ था लॉकडाउन के टाइम पे, कोरोना टाइम पे पोस्टपोन्ड हुआ था दो बार पेपर, फिर सितंबर में जाके पेपर हुआ था, तो इस बार भी वैसा ही होना है। उस तरह की कोई सिचुएशन इस बार नहीं आएगी बेटा। जो nta है उसके अकॉर्डिंग गाइडलाइंस आ चुकी हैं कि वो जून या जुलाई में होगा, है ना। जो NEET exam है वो कब होगा, जून और जुलाई में। And this is very correct information, ठीक है, बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है ये, इस पर कोई भी दो राहें नहीं है और हो भी जाना चाहिए बेटा, क्योंकि आप खुद ही सोचिए नेक्स्ट सेशन में एडमिशन लेने में, काउंसलिंग में बहुत ज़्यादा फिर क्या होता है ना, टाइम वेस्ट हो जाता है, बहुत लंबा वो खिंच जाता है, राइट। सो जैसा कि इस बार हुआ था कोरोना टाइम में, इस तरह की चीज़ें अब की बार नहीं होंगी और ये लिखा भी है इस गाइड, इसके अंदर, नोटिफिकेशन के अंदर। दूसरी चीज़ है कि कई बच्चों को डाउट था कि जो NEET का पेपर है वो कैसे होगा, पेन पेपर बेस्ड होगा, पैटर्न क्या होगा। तो पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो इसमें लिखा हुआ है कि no change in pattern. Pattern में बेटा कोई चेंज नहीं हुआ है, जैसा पैटर्न आपने 2020 में दिया था वैसा का वैसा पैटर्न इस बार 2021 में आएगा, ठीक है। जैसा 2020 में था वैसा ही पैटर्न 2021 में आएगा। There is no change in pattern, किसी सब्जेक्ट में कोई चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो कई बच्चों को डाउट रहता है कि हमारा जो सीबीएसई का सिलेबस है, स्कूल का सिलेबस है, वो रिड्यूस हो गया है, तो NEET में भी सिलेबस रिडक्शन हुई है क्या? तो ऐसा कोई नहीं नोटिफिकेशन है, नो रिडक्शन इन सिलेबस, ये भी आपको याद रखना है। सिलेबस में कोई कमी नहीं हुई है, एज it is जो 2019-2020 के बच्चों ने पेपर दिए थे वही सेम टू सेम सिलेबस रहेगा। तो आपने अगर अपने सीबीएसई बोर्ड्स में कुछ टॉपिक को एग्जेम्प्ट किया है, नहीं पढ़ा है, तो वो आप NEET के लिए ज़रूर पढ़ना बेटा, वो सिलेबस में है, ठीक है।
बात करते हैं हम लोग next, what is the mode of paper, paper का मोड क्या रहेगा। तो हमारे पास जो है अभी से इस नोटिफिकेशन से पहले ही हमें यही सुनने में आ रहा था कि जो पेपर होगा that is CBT, computer based test होगा, ठीक है। बट अभी जो नोटिफिकेशन आई है रिसेंट, उसके अकॉर्डिंग आपका जो पेपर है वो पेन पेपर बेस्ड है, ठीक है, पेन पेपर बेस्ड पेपर है, ऑफलाइन मोड में पेपर होगा, ऑनलाइन मोड में पेपर नहीं होगा, सीबीटी नहीं होगा बेटा। सभी लोग ध्यान से सुनिए, ऑनलाइन मोड में इस बार से पेपर नहीं हो रहा है, तो आपको पेपर सेंटर पे जाकर ऑफलाइन मोड में देना पड़ेगा बेटा, कोई सीबीटी पेपर नहीं है, ठीक है। क्योंकि सीबीटी पेपर वैसे तो इस बार चाह रही थी nta की ऑर्गेनाइज करवा दे, but due to some corona issue बोल सकते हो आप, या फिर टाइम की कमी होने की वजह से वो चीज़ इस बार पॉसिबल नहीं हो पाई है। तो मे बी ऑन नेक्स्ट टाइम और फ्रॉम नेक्स्ट ईयर वो सीबीटी कर भी दे, उसमें टाइम लगेगा, ठीक है। तो जैसे जेई में जो इंजीनियरिंग का पेपर होता है उसमें सीबीटी हो चुका है, उसमें मल्टीपल पेपर्स भी हो रहे हैं, ठीक है, वो चीज़ NEET में इस बार एप्लीकेबल नहीं है। नोटिफिकेशन में आप क्लियरली देख सकते हो, NEET का पेपर इस बार एक ही बार होगा। तो जैसे जेई का पेपर ऑनलाइन कर दिया है, सीबीटी कर दिया है, वो चीज़ NEET में नहीं हो पाई है क्योंकि इट रिक्वायर सम टाइम, ठीक है, और उसमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं बेटा, तो वो इस बार तो नहीं हो पाएगा। अकॉर्डिंग टू nta उनकी गाइडलाइंस आई हैं कि इस बार तो हम लोग पेपर जो है वो पेन पेपर बेस्ड ही करवाएंगे, नेक्स्ट ईयर से वो अगर करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है हम लोग यहाँ पर देखते हैं अटेम्प्ट्स। तो जैसे कि सुनने में आ रहा था कि इस बार NEET दो बार होगा, है ना, NEET will be conducted two times, तो वो भी जो है nta ने उसको भी निकाल दिया है, मतलब उसके लिए भी nta ने डिनाई कर दिया है। उन्होंने बोला है 2021 में paper is conducted single time, एक ही बार पेपर होगा, ठीक है। बिकॉज बेटा आप खुद ही सोचिए, इस बार बोर्ड्स को मैनेज करने में काफ़ी प्रॉब्लम आई है। बोर्ड्स आपके जो मार्च में हो जाया करते थे वो मई में हो रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या है ना कि पेपर दो बार कंडक्ट करवाने में प्रॉब्लम है। बट वैसे nta भी चाहती है कि पेपर दो बार होए, तो होपफुली ये माना जा रहा है कि फ्रॉम नेक्स्ट ईयर मे बी वो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर दे, बट इस साल आपको एक ही अटेम्प्ट मिलेगा। तो 2021 में you are not able to get two attempts. पर दो अटेम्प्ट्स जो होते हैं उसका फ़ायदा है, nta के जो पर्सनल्स हैं वो भी इस चीज़ को मानते हैं, ठीक है। जो सेक्रेटरी हैं हायर एजुकेशन के, उनका भी ये मानना है कि दो अटेम्प्ट्स होने से बच्चों को टाइम मिल जाता है, एक ही साल में वो दो बार अटेम्प्ट्स दे सकते हैं। अगर उनका कोई पहले अटेम्प्ट सही नहीं हुआ है तो दूसरे अटेम्प्ट में वो अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये उनका मानना है, तो वो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे, इस साल नहीं पर अगले साल से शायद वो कर सकते हैं। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए कि अटेम्प्ट्स नहीं बढ़े या कुछ नहीं बढ़ा, अपनी तैयारी अच्छी रखिए बेटा। तैयारी अच्छी है तो कोई नहीं रोक सकता आपको NEET क्रैक करने से, ठीक है ना, चाहे एक अटेम्प्ट हो, चाहे ऑफलाइन मोड हो, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। सिलेबस आपने सारा पढ़ा हुआ है, चीज़ें आपको सारी आती है, रिसोर्सेज आपके पास सारे हैं, अपना अच्छे से अटैम्प्ट दीजिए, ठीक है। और होपफुली नेक्स्ट ईयर से दो बार अटैम्प्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए बिल्कुल परेशान मत होइए कि क्या है, क्या होना है, क्या होना नहीं है। अपनी तैयारी सही से रखिए, बोर्ड्स की भी तैयारी अपनी अच्छी रखिए। मई तक बोर्ड्स ख़त्म करके उसके बाद जून जुलाई में आपका NEET का पेपर होने की संभावना है, ठीक है। तो अभी डेट्स नहीं आई है बेटा, डेट्स जैसे ही आएगी उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगी, आप वहाँ से डेट्स देख सकते हैं। दूसरी चीज़, अपनी तैयारी बहुत अच्छे से रखिए बेटा, ठीक है। और बिल्कुल आप कन्फ्यूजन में मत रहिए। एग्ज़ाम का पैटर्न आपको बता दिया है मैंने, मोड आपको बता दिया है, अटेम्प्ट्स आपको बता दिए हैं, ठीक है। अगर आपको कोई भी क्वेरी है, आप चाहते हो मैं किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बनाऊं, ठीक है, NEET से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। So this is all about the recent notification of nta related to NEET exam. तो फिर बेटा पढ़ते रहिए, तैयारी अपनी जारी रखिए और अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Stay blessed, stay happy.